भारत जोड़ो यात्रा के प्रथम चरण में मिली सफलता से उत्साहित कांग्रेस हाईकमान ने बड़ा ऐलान किया है। कांग्रेस सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी पूर्व से पश्चिम एक और भारत जोड़ो यात्रा पर जल्द निर्णय ले सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कांग्रेस हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के बाद भारत जोड़ो यात्रा 2.0 का ऐलान कर सकती है। यात्रा से मिले सकारात्मक माहौल को कांग्रेस समाप्त नहीं होने देना चाहती है, इसलिए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के बीच भारत जोड़ो यात्रा के लिए तैयारियां शुरू होने लगी हैं। कांग्रेस नेता और मीडिया प्रमुख जयराम रमेश ने कई मौकों पर दूसरी भारत जोड़ो यात्रा के संभावनाओं से इनकार नहीं किया है। श्रीनगर में हुई राहुल गांधी की पत्रकार वार्ता के दौरान भी राहुल गांधी ने एक और भारत जोड़ो यात्रा की संभावना जताई थी। बता दें कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से 7 दिसंबर 2022 को शुरू होकर 31 जनवरी 2023 को श्रीनगर के लाल चौक में झंडारोहण के बाद समाप्त हुई थी। इस यात्रा के दौरान कांग्रेस नेताओं ने लगभग 4000 की दूरी पदयात्रा तय की थी। राहुल गांधी के यात्रा से जुड़े संदेश को आम जन तक पहुंचाने के लिए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान चलाया जा रहा है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में कई बड़ी हस्तियां भी शामिल हुई, जिनमें बॉलीवुड अभिनेत्री और नेता उर्मिला मातोंडकर, अभिनेत्री Swara Bhaskar, film maker Pooja Bhatt, Riya Sen, actor Amol Palekar, television icon Kamya Punjabi, Tamil Telugu फिल्मों के अभिनेत्री पूनम कौर, अभिनेत्री रश्मि देसाई और आकांक्षा पुरी, एक्ट्रेस राम्या, अभिनेत्री रितु शिवपुरी शामिल हुए। इसके अलावा दिग्गज समाजसेवी अरुणा राय के साथ योगेंद्र यादव, गायक और लेखक TM Krishna, stand up comedian Kunal Kamra और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राम, रघुराम राजन समेत बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए थे। राहुल गांधी के नेतृत्व में तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई यात्रा श्रीनगर तक करीब 4080 किलोमीटर की दूरी तय की है। राहुल गांधी ने 29 जनवरी के दिन ऐतिहासिक लाल चौक पर तिरंगा फहराया। इस दौरान उन्होंने बोलते हुए कहा कि भारत को किया वादा पूरा हो गया। मुझे इस यात्रा में लाखों लोगों का साथ मिला। कुछ ने मुझसे बात की, कुछ ने मुझे अपना साथ दिया। राहुल बोले, इस यात्रा को बयां करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। इस यात्रा का असल उद्देश्य देश को एक करना था और इस दौरान हमें लोगों ने अच्छी प्रतिक्रिया मिली।